नमस्कार दोस्तों दर्द जो कि कबी ना कभी हम सबको होती है और दर्द किसी भी रूप में देखी जा सकती है तो आज हम इसी के बार में बात करेंगो और इसकी होमेफैथिक ओयल और होमेफैंथिक सिरिप के बारे में जानकारी दूंगा तो इस वीडियो को लास तक जूरूर देखिएगा तो मैं डॉक्टर अमेत आपको इस चैनल में बहुत-बहुत सुखता है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों डर्द जो कि कभी ना कभी हम सब का महसूस होती है अपने जीवन में या अपने लाइफ philanthropy जैसे कि किसी को इन्जरी हो जाती है चोट लग जाती है उसके कारणिया मौच आ जाती है या आज कल बरसाथ का मौसम चर रहा है फिसल जाता है कमर में लग जाती है कहीं अधर पार्ट में लग जाती है मौच आ जाती है तो यह इसके कारण जो हमें दर्दें महसूस होती है या फिर स्रीर में जो फैक्टर रहते हैं जैसे हम टेस्ट कुराता है यू कि जो normal range रहते वो बढ़ जाती जिससे कि हमें गठी है कि स्काइट हो जाती है हमारे जोड़ों में दर्धें हो जाती है उसके बाद होगे कि हम कोई ऐसा काम करते है जैसे हमारी ममी बेहने बाई जो भी हमारी family members है अगर उनका काम उठने बैठने कब हो जाएद है है और उठत इसके सब करने को मिलते हैं किसी भी परकार से तो आज उसी के लिए आज मैंं होटोगे हो में पींड को है क्लिक कॉन से हो में तर्फ जो कंडिशन बहुत ही अच्छाhaft करते हैं हो दोस्तों उसॉमेतिक सिर्ण का नाम है रोमाटॉन सिरप जो कि आप यह देख सकते हैं रोमाटॉन सिरप तो मैडिसीन का यानि कि आप उस , कहारा त्यो μαक रूइकर दिखा रखेंस जोड़ों स्कूति उसलितरों की नियुक्ण हुआ है arthritis and goat यानि कि यह जोडों के लिए बहुत ही अच्छा रजल देता और अधर कंडिशन जहां पी जैसे कमार दर्द हो गया सर्वाइकल की होगी रिड़ के दर्द होगी किसी प्रकार के दर्द रहते तो उसमें बहुत ही अच्छा रजल देता है उसके अंदर बहुत ही combination डाला हुए यानि बहुत अच्छी medicine डाली है रस्टॉक्स डाली हुई है ब्राइन डाली हुए लीडम पार डाली हुए है अस्बगंदा डाली हुए काली बिच डाली हुए है मैग फोस डिली ऐसी बहुत सारी medicine डाली हुए तो इस ओय यानि कि इस सिर्फ के उपर आपको मिलेगा homepathy clinic में है पेडोग कंपणी का तो इसको यूज करना है आपने उसको तरफ करना है दस एमल दिन में तिन बार यूज करना है सुबा दो पहर साम को घाना-खाने से 30 मिलट पहले या बाद में कभी भी आप इसका यूज कर सकता है बहुत ही अच्या रज़ा हैं तो इससका उल्दलश रहते हैं ढ़िस एक हमसे फैर्फित 5 प्राइस रिपेश का प्राइस रहते हैं छो कि आप आज मैं और हैंदॉस्ट कर सकते इसका यूचर में ड़रद रहते दोश्तों चेलता है और की कौन सा ओईल जो कि बहुत है अच्छा रजल्ड देता है दौदों में दोस्तों सो होमीपैथिक आइल का नाम है रूमाटो ओइल इसका नाम भी रूमाटोन ओएल है यह सिर्प हो गया और यह ओईल अगा दोनों का नाम बिल्कुल सेम है रुमोटोन है दोनों एक ही कंपनी के हैं है पिड़को कंपनी के जो कि आप यह देख सकते हैं तो यह सीर्फ बेस में इंटर्नली है और यह एक्स्टरनली है तो अब चाहलते हैं ओएल की तरफ तो दोस्तों भी बहुत अच्छे रजल देता है इसके उपर भ बहुत ही एफेक्टिव और इसकेंदरी बहुत अच्छी मैडिसन देलिए है जैसे कि में गुल्थेरिया है अर्निका एकन थैरी सारस टॉक सेकंप और ऐसी काफी मैडिसन सकेंदर चाट पास देलिए जोंकि बहुत ही अच्छे रजल देते हैं पेंस के लिए तो इसका भी अच्छे से वहां पर मसाज करना सुबह दूपहर सामको यानि दिन में दो से तीन बार इसको मसाज कर सकते हैं और दब भी आपने इसको मसाज करना थोड़े के लिए रेस्ट करना है ताकि अपना वर्क अच्छे से करे तो बहुत अच्छा रजल देखने को मिलते हैं अभी बहुत ही अच्छा रजल देता है अगर आपके स्रीर में किसी प्रकार के दर्दे रहते तो बहुत ही इसका यूज कर सकते अगर बच्छा चोटा रहते हैं या कोई चोटे परसनों को दर्दे महसूस हो रही है गिर गया है लग गया कर्द है या सरभाइकल किसमस्या होगी लगाने वाली तो उसको अपने ही साब से लगाना है अपने की कितना एरिया है और पीने वाले को पांच है मल करते वैसे इसका यूज कर सकते और बहुत अच्छा जल देखने को मिलते हैं दर्दों में दोस्तों आश्रा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीस वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथ में आपको दिखाए देगी रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन तो उसको दबाना ना बुले साथ में आपको दिखाए देगा बैल का आइकन तो उसको भी दबाना ना बुले इस यूज के जैसे में हम झाल झाल